एक दिन एक एक बेहन ची मेरे पास आके कहा देखो मेरा बेटी उनका बेटी को जो सौने के समय पर वो बेड में फिसाब करती है तब मेरे पास लेकिया है आप थोड़ा प्रातना करो उसको बहुत सरम है और रोज मुझे भी बहुत अकलिफ है वो रात को ऐसे ही पिजाब करता है तो मैंने बोला देखो महीं तो प्रातना करेगा लेकिन पाहले आप अभी तब क्या किया उसके लिए कुछ किया क्या यहां लिगा है विश्वासियों को ये चमतकार होगा और रोगियों पर हाथ लगाने से चंगाई होगा आपके एक माहें आपका गर में आपका पदी है और पदी मतलब बाप और माह दोनों मिलकर ख्योम नहीं हाथ लगा के प्रातना किया आपका बेटी के लिए हम लोग करने से नहीं होता है इसको बोलता है कि यही हमारा भीमारी है सबसे बड़ा हमारा विश्वास का हमारे अंदर जितना वर्यदान प्रभू दिया है यह बालब नहीं होता है इसलिए हम लोग कुछ प्रभू के लिए काम कर नहीं सकता है तो मैंने उसे प्रेम से कहां तुम प्रातना करो और एक तिन नहीं कुछ दिन करो एक अप्तार रोजा प्रातना करो और प्रभू ने ये भी लिगा है मेरे सामने खड़े कम से कम अगर दो विक्ति जो कुछ भी एक मन होते हुए प्रातना करेगा तो मेरा सुर्गी का पिदा जरूर सुनेगा अगर दो विक्ति एक मत होते हुए प्रातना करेगा तो जरूर होगा और वो एक अप्ता प्रातना करने के बाद मुझसे मिला मिलते हस्ते हस्ते आने लगा तब यह मुझे समझ भी आया काम हो गया करके अब यह सोचो हम लोग जो माबाप है हम लोग जो माबाप के द्वारा प्रभू ने बच्चों को सुठी किया है कि नहीं तब प्रभू हमको इतना बड़ा वर्दान दिया है प्रभू प्रभू हमारे द्वारा उनको बच्चा को सुठी किया तो हम प्रभु के साथ बहुत निकट है ऐसा नहीं फादर लोग सिस्टर लोग को सब बहुत वर्दान है लेकिन हमत सोचो हम माबाप लोगों को भी प्रभु ने बहुत वर्दान दिया है वर्दान को हम इस्तेमाल करना चाहिए आईए अभी आप इतना सोचना चाहिए पहले आप हर एक विक्ति का अंदर आप कोई भी हो हर एक विक्ति में प्रभु ने कुछ न कुछ वर्दान दिया है कोरेंदियों का नाम पहला पत्र अध्याए 12 में सात्वा वजन यह लगा है वह प्रत्येकों वह प्रत्येकों वर्दान दिता है प्रत्येकों तु इच परसन लोगों इतने समझ लोगों आप पहले गुरुप बनायेता क्या फादर जी है वो ग्रूप फुर बनाएंगे अभी अभी हम लोग ऐसा करेगा वही ग्रूप में अब आएंगे और वो ग्रूप में क्या करेगा कि कितना लोग था एक ग्रूप में पांच से उपर था तो ये कात्मी बैटेगा नहीं तो कुछ नहीं टेकेगा बाकी लोग उसके लिए ये प्रारतना करेगा उसके अंदर जो भी वर्यदान है वो बाहर आने के लिए और प्रारतना करते वक्त जो प्रारतना करने वाला लोग प्रभू से मांगिये है प्रभू इनका अंदर क्या वहरदान है तो शायद आप लोगों को उपर भी आपका अंदर भी वहरदान, वहरदान खाम करने चालू होगा जैसे की आप में किसी को ऐसा लगा कि कामर में धरत हो रहा है अब ये एक आत्मी के लिए प्रारतना करते वक्त आपको जो प्रारतना करने वालों को लगा खामर में धरत तो आप क्या करएगा आप उससे पूचेगा क्या आपको कामर में धरत है हाँ हाँ मतलब उनका कामर का धरत आपका एंवर होता है उह एक वरदान है ताकि आप उसके लिए फांस ना कर सकता है तो आपको जिसको दरत मालम पढ़ रहा है वो एक दर्शन जैसा एक दूसरा वर्दान है उसका अंदर जो बीमारी को समय समझाने के लिए थाकि हम उसके लिए प्रातना करा तो जिसको दरत मालम पढ़ा उसको प्रभू ने चुना है तुम उसके लिए प्रातना करो तब बाकी सब मिलके उनका कमर का दरत के लिए प्रातना करो वो दरत दूर हो जाएगा आपका सामने ने मालूँ पड़ेगा और प्रातना करते वक्त उनका बेच्पन का कुछ कहानी नहीं तो कुछ चीछ मालूँ पड़ेगा समझो कि वो साइकल चला रहा था और सड़क पर गिर गिया और वो कुछ पानी पर गिर गिया वो दर्शिन में आएगा एक लिड़का साइकल में जा रहे हैं और सड़क के किनारे गिर गिर गिया और पानी पर गिर गिया आप पूछो देखो आपको ऐसा हुआ क्या हाँ मैं उसके बाद बहुत डर गिया उसके बाद अभी मै दर का बारे तो अभी क्या होगा है प्रभू इनका अंदर उसी दिन बहुत साल का पहले वो साइकल से गिरा और उसका अंदर जो डर है उसको उसको चांगाई कीजिये तो वो डर दुर हो जाएगा आईसा करते करते हैं यह जो हम प्रात्रा करते वक्त पवित्रात्मा आपको बहुत वर्दान दिखाएगा आईए अभी आप वो ग्रूप में चले आईए सब लोग ग्रूप में जाईए ग्रूप में जाईए और मैं यहां से बजाएंगे वो ग्रूप में क्या करना है चाहिए फिर ग्रूप बिना कुर्सी नेकल जाओ समझ में आया है वो ग्रूप में ग्रूप बिनाओ हाँ ठीक है वो जो बारा ग्रूप बिनाया है वो ग्रूप में फिर वापस आजाओ झाल झाल झाल